स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों ये सोलहवां Part है October में, जिनका भी एग्जाम उनके लिए बहुत खास है ये। तो आज क्या है ना, ज़्यादा क्वेश्चन लिया नहीं हूँ मैं, थर्टी क्वेश्चन मिला है मुझे। जो क्वेश्चंस आए थे मैं देख रहा था तो उसमें से बहुत सारे नए क्वेश्चन इसमें है, तो इस वीडियो में एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सब नए मिलेंगे आपको, इतना समझ चल रहा है। तो आप लोग भी मुझे ज़रूर क्वेश्चन भेजना सभी लोग। अभिनव सिंह वन सेवन सेवन मेरी आईडी है फेसबुक या इंस्टाग्राम पे, तो क्वेश्चन सबको भेजना है तो मैं डिस्कस करूँगा उसको उसी दिन, जैसे जिस दिन भेजोगे उसी दिन शाम को मैं जितने भी क्वेश्चन आए रहेंगे मेरे पास मैं कोशिश करूँगा सारे आपको बताऊँ, ठीक है। तो सब लोग को ऑल the best मेरे तरफ से। चलिए फिर आज का शुरू करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? ये क्वेश्चन मैं कई बार बताया आपसे वैसे, लेकिन इसको मैंने लिया क्यों? क्योंकि मैं देख रहा था कुछ इसमें डाउट्स थे, इसलिए इसको लिया मैंने। तो मैंने इसमें क्या बताया, दो सौ छप्पन बताया था। दो सौ छप्पन होता ही था, आप कहीं भी कहीं भी देखोगे ढूंढोगे तो दो सौ छप्पन ही मिलेगा आपको। लेकिन मैं आज देख रहा था व्हाट्सएप ग्रुप एक था मेरे में, तो उसमें दिखा रहा था कि उसमें टोटल हंड्रेड मेंबर है, लेकिन उसमें लिखा था hundred of two fifty seven. तो मैं खुद ही शौक रह गया। तो मैं देख रहा हूँ, अभी इसके पहले मैं देख रहा था व्हाट्सएप ग्रुप में ही तो दो सौ छप्पन दिखा रहे थे, लेकिन अभी दो सौ सत्तावन दिखा रहे हैं। तो अगर ऑप्शन में आपके दो सौ सत्तावन है वहाँ पे एग्जाम में ध्यान देना, तो आपको दो सौ सत्तावन पे कर देना है, ठीक है। इतना यही इसीलिए क्वेश्चन मैंने सबसे पहले लिया, बड़ा इंपॉर्टेंट बात है ये। अभी तक दो सौ छप्पन था, कहीं भी दे, देखोगे आप तो दो सौ छप्पन ही मिलेगा, लेकिन मैं देख रहा था दो सौ सत्तावन उसमें दिखा रहा था, ये बात ध्यान देना है। अब नेक्स्ट, पेटीएम के फाउंडर कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पेटीएम का एक ई वॉलेट है, है कि नहीं? ई वॉलेट है यूपीआई बेस्ड, इसके फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा, याद रखना ये बात। अब नेक्स्ट, फेसबुक क्या है? है तो सिंपल सा क्वेश्चन है, तो सब बता लोगे, लेकिन ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इसलिए आपको ये मिल गया, उसी में था जो मेरे पास भेजे थे लोग, तो सोशल मीडिया इसका आंसर होगा। क्वेश्चन आता है जिसको ना पता जान लो। अब नेक्स्ट, एल एमोल्ड मतलब A M O L E D, सीधी सी बात है, इसका फुल फॉर्म क्या होगा? ये भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेंगे एग्जाम में, इतना समझ चलना है। ये सारे क्वेश्चन आए हुए थे तो मैं ढूंढ रहा था, मिला मुझे, तो ये नए नए मुझे लग रहे थे इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा, तो इसलिए मैंने इसको लिखा। और ज़्यादा क्वेश्चन अब बचे नहीं है मेरे पास वैसे, अब आप लोग भेजना मेरे पास, ठीक है, सब लोग भेजना मेरे पास, थोड़ा थोड़ा करके भेजोगे, हज़ार लोग भेजोगे, दस दस क्वेश्चन तो कितना बन जाएगा, दस हज़ार क्वेश्चन बनता है, इतना समझ के चलना है आपको। तो इसका आंसर क्या होगा, active matrix organic light emitting diode. अब इसके नाम से आपको पता चल रहा है क्या है ये एलईडी क्या होता है, एक प्रकार का ये डिस्प्ले है, मतलब एक प्रकार का ये क्या है, डिस्प्ले है, ये बात ध्यान रखना है आपको। उसे एलईडी तो लाइट वगैरह भी होते हैं। अब नेक्स्ट, क्या लिब्रे ऑफिस में कंट्रोल प्लस एफ का वही काम है जो एमएस ऑफिस में है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, हंड्रेड परसेंट ये भी पूछा जाएगा एग्जाम में। मान लो तो मैं बताया हूँ पहले भी, ये क्वेश्चन मुझे याद है, मैं डिस्कस किया हूँ।
तो ये हो जाएगा बिल्कुल सौ परसेंट ट्रू, वही काम होता है दोनों में। ये बात ध्यान, फाइंड का होता है ये फाइंड का, और फाइंड एंड रिप्लेस का कंट्रोल प्लस एच होता है अगर कभी पूछे तो। एक होता है go to control plus G. Next, cloud computing में कितने डायमेंशंस होते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन नया मुझे लगा। फिलहाल इसके बारे में आपसे बताया हूँ, थोड़ा सा समझ नहीं पाओगे भले उसके बारे में। तो जो क्लाउड कंप्यूटिंग होता है, जो उसमें डायमेंशन तीन होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? उसमें होता क्या है, देखो जो सास सुने हो आप, software as a service SaaS, एक होता है I A A S industrial as a service, और तीसरा होता है platform as a service. SaaS, IaaS, PaaS, वो तीनों हैं इसके क्लाउड कंप्यूटिंग के तीन डायमेंशंस। ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसका ऑप्शन भी आ जाए तो भी कर लेना आपको, जो मैं सास, आस, पास, ये भूलना नहीं। अब नेक्स्ट, पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा है? ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है देखा जाए तो। तो इसका आंसर क्या होगा? एनियाक। एनियाक पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है, और डिफरेंस इंजन पहला मैकेनिक कंप्यूटर बोलते हैं इसको, और यूनिवॉक डिजिटल कंप्यूटर जैसे इसको बोलते हैं। ये बात ध्यान रखना है आपको, ठीक है, इंपॉर्टेंट यूनिवॉक भी। अब नेक्स्ट, भारत के किस स्थान को सिलिकॉन वैली कहा जाता है? है तो बड़ा इंपॉर्टेंट, लेकिन इसमें सबको पता होना चाहिए, आप लोग पढ़ते लिखते हो, इतना तो नॉलेज होना चाहिए। ऐसे भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे तो कर लेना है। इसका आंसर क्या होगा? बेंगलोर को बोला जाता है। बेंगलोर एक सॉफ्टवेयर का मतलब गढ़ माना जाता है, जानते हो नहीं आप लोग, उसको सिलिकॉन वैली सिटी भी बोलते हैं। ये बात ध्यान रखना है आपको, बेंगलोर कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। अब नेक्स्ट, कौन सा प्रिंटर सबसे सस्ती कीमत देता है जब थोक के कागज़ प्रिंटेड करने होते हैं? मतलब बहुत ज़्यादा प्रिंट करना है आपको, पहली बात, दूसरी बात सस्ती भी होनी चाहिए। तो दोनों ऐसा कौन सा प्रिंटर है जो आपको प्रोवाइड करेगा, ज़्यादा भी करनी है और सस्ती भी होनी चाहिए। इसका सही आंसर हो जाएगा लेज़र प्रिंटर। देखो जो इंकजेट प्रिंटर होता है वो तो इंक यूज़ करता है, लेकिन ये लेज़र प्रिंटर जो होता है वो इंक नहीं यूज़ करता। वो क्या यूज़ करता है, उसको बोलते हैं एक टाइप का टोनर होता है, उसका नाम होता है टोनर। लेकिन ये भारी संख्या में प्रिंट भी करता है और सस्ता भी पड़ जाता है, ज़्यादा करता है ना ये, और फास्ट भी करता है। ये सब बातें ध्यान रखना आपको। Laser printer. अब next, shortcut key for new slide. अब न्यू स्लाइड कह रहा है, इसका मतलब है ये इम्प्रेस का क्वेश्चन है, है ना। तो बड़ा सिंपल सा है ये, वैसे कई बार मैं आपको बताया उसके बारे में।
तो नया स्लाइड ऐड करना हो तो कंट्रोल प्लस एम यूज़ करते हैं। इम्प्रेस में ये कंट्रोल प्लस एम नए स्लाइड के लिए करते हैं, जबकि राइटर और कैल्क में इसका अलग यूज़ होता है। इसको उसमें क्लियर फॉर्मेटिंग के लिए करते हैं, जितने फॉर्मेटिंग हो सब क्लियर कर देगा ये। ध्यान देने बाद अब next, founder of M commerce. अब समझ रहे हो, एम कॉमर्स मतलब मोबाइल कॉमर्स उसको बोलते हैं। तो मोबाइल कॉमर्स के फाउंडर किसे बोला जाता है? तो बोला जाता है केविन डफे को। ध्यान देने बाद मोबाइल कॉमर्स बोला जाता है इनको। और मार्क जुकरबर्ग फेसबुक फाउंडर हैं, जेफ बेजोस अमेजॉन फाउंडर हैं और बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट फाउंडर हैं। तो सबको आपको पता होना चाहिए, सब पूछते हैं एग्जाम में। अब नेक्स्ट, N C R three zero four किस पीढ़ी से संबंधित है? अब N C R three four zero क्या है? थ्री जीरो फोर ये एक सुपर मतलब कंप्यूटर है। सुपर कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर था ये। तो किस पीढ़ी में ये बना ये पूछ रहा है, किस पीढ़ी से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेकेंड जनरेशन। देखो बनना तो स्टार्ट हो गया था फर्स्ट जनरेशन में ये, लेकिन बन के तैयार हुआ था सेकंड जनरेशन में। उन्नीस सौ इकसठ में लॉन्च किया गया था और, और 1959 तक ही फर्स्ट जनरेशन बोला जाता है। उसके बाद सेकंड स्टार्ट हो जाता है सिक्सटी से, तो सिक्सटी के बाद आया तो ये सेकंड जनरेशन संबंधित, ध्यान रखना आपको। और यूनिवॉक जो कंप्यूटर तो वो भी सेकंड बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? सुपर ही पूछेगा, कंप्यूटर नहीं सुपर पूछता है वैसे, ध्यान रखना है आपको। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रत्यूष। प्रत्यूष जो है प्रेजेंट टाइम में सबसे सुपर, सबसे तेज कंप्यूटर, फास्टेस्ट कंप्यूटर भारत का, और परम पहला माना जाता है, मतलब पहला है, परम एट थाउजेंड पूरा नाम होता है इसका। तो ये पहला सुपर कंप्यूटर है। ये दोनों आपको बात को ध्यान रखना है, प्रत्यूष फास्टेस्ट और परम पहला। Next, BFD stand for, तो इसका आंसर क्या होगा? वैसे देखा जाए ना तो बेस्ट फिंगर डिटेक्शन, ये भी इसका फुल फॉर्म है बीएफडी का, और बाई डायरेक्शनल फॉरवर्डिंग डिटेक्शन ये भी इसका है, और बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर ये भी इसी का है। ये कंप्यूटर संबंधित है और ये दोनों डिजिटल से संबंधित है, तो सभी हो सकते हैं इसका आंसर। इसीलिए मैं ऑल ऑफ एबव कर रहा हूँ, मैं आपको बताने के लिए कर रहा हूँ। वैसे जहाँ तक उम्मीद मुझे है कि ये सी नंबर वाला पूछता होगा, बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर। वैसे उसमें ये सब ऑप्शन नहीं देंगे, अगर ये पूछेगा बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर तो ये सारे ऑप्शन वहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। इतना ध्यान रखना, ये सब मिले तो कर देना, वैसे मिलेगा नहीं उम्मीद है ये, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और पहला वाला भी जो भी आया सब पढ़ लो ध्यान से। नेक्स्ट, Telegram समूह में सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या है? Telegram में भी ग्रुप होता है, जैसे व्हाट्सएप में भी मैंने 257 बताया, इसके पहले मैं आपको 256 बताता था, क्योंकि मैं देखता था टू हर जगह आप जहाँ देखोगे 256 मिलेगा पहली बात तो। और एक्चुअल में मैं ग्रुप में भी देखता था टू टू फिफ्टी सिक्स वहाँ पे दिखाता था, लेकिन आज मैं देख रहा था 257 वहाँ पे दिखा था, पता नहीं कब से अपडेट हुआ ये भी मुझे नहीं मालूम। तो इसका आंसर क्या होगा? 200 के कर दिया अभी प्रेजेंट टाइम में, किसमें? Telegram में। ठीक है, ध्यान रखना है आपको। अब नेक्स्ट, प्राप्त ईमेल को किसी दूसरे को भेजने के लिए कहाँ पे क्लिक करेंगे? कहीं से आपके पास ईमेल आया है कोई, उसको भेजना कहाँ पे दूसरे को, तो रिप्लाई, रिप्लाई ऑल या फिर फॉरवर्ड सेंड कहाँ क्लिक करेंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा फॉरवर्ड पे। ठीक है, फॉरवर्ड पे क्लिक कर दो, चला कहीं भेजना दूसरी जगह। अगर उसी पे भेजना है तो रिप्लाई पे करोगे, ये ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पहले ब्लॉकचेन कार्यान्वयन वितरित किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लॉकचेन के बारे में देखो क्वेश्चंस आते हैं, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, दो मैं बताया वैसे आपको पहले। सबसे पहले किसने किया था? बिटकॉइन ने किया था। मैंने आपको पहले भी बताया था वैसे इसके बारे में, लेकिन क्वेश्चन ना बताऊं भले, ये बताया था कि पहले बिटकॉइन ने यूज़ किया था, ध्यान रखना आपको। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc में कॉस, इवेन, फैक्ट, एक्सप किस कैटेगरी के फंक्शन हैं? किस कैटेगरी फंक्शन है ये? इसका मतलब समझ रहे हो आप? देखो इसमें होता क्या है, आ, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। जैसे ये है कैल्क, और इंसर्ट में जाओगे जब आप, तो फंक्शन में जब जाओगे आप, तो यहाँ पे देखो ऑल में कैटेगरी में दिखा database, date and time, financial information, mathematical है ये। अब मैथमेटिकल में देखोगे ना तो कॉस, देखो ये कॉस मिल रहा है, तो ये सब किस में होता है? जब कॉस मिल गया मतलब सारे, तो इसका मैथमेटिकल आंसर हो जाएगा। इसी में सब मिलेगा आपको, कॉस, इवन, फैक्ट, कैटेगरी, सारे कैटेगरी। यही सेम क्वेश्चन एक्सेल में मैथ एंड ट्रिंग होता था ऑप्शन, जहाँ पे वहाँ पे लिखा है मैथमेटिकल, वहाँ पे मैथ एंड ट्रिंग होता था एक्सेल में। यही दोनों डिफरेंस है इसमें। एक्सेल पूछे तो ये वाला बी नंबर वाला आंसर होगा, क्योंकि उसमें दोनों होता था एक ही साथ। समझ के चलना आपको। अब नेक्स्ट, किसका उपयोग कंप्यूटर पर स्लाइड शो बनाने के लिए किया जाता है? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी। तो प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स इसका आंसर हो जाएगा, बड़ी सिंपल सा है। स्लाइड शो बनाने के लिए प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट, बिटकॉइन ब्लॉकचेन पर आधारित है, किस ब्लॉक, मतलब private, public, public permission, permission कैसा है? इसका आंसर क्या होगा?
तो सिंपल सी बात है, ये आपको ध्यान रखना है कि पब्लिक, ठीक है, ब्लॉक बिटकॉइन पब्लिक ब्लॉकचेन पे आधारित है, ये बात ध्यान देना। अब नेक्स्ट, इनमें से किसने ब्लॉकचेन को स्टोर किया जाता है, मतलब किसमें होगा ये, किसने हो गए यहाँ पे, चलो बताओ आप इसका आंसर क्या होगा। इनमें से किसमें ब्लॉकचेन को स्टोर किया जा सकता है? एक फ्लैट फाइल में, एक डेटाबेस में, या फिर दोनों में कर सकते हैं। तो ब्लॉकचेन होता क्या है, ये छोटे छोटे ब्लॉक में होते हैं, समझ रहे हो बात। जैसे कई लोग खड़े हो लाइन से तो कुछ सामान पहुंचाना है वहाँ पे, तो क्या करते हैं, उसको दे दो फिर उसको दे दो, इसे बोलते हैं ब्लॉक, छोटे छोटे। तो उससे क्या होता है कि वो सेफ माना जाता है, जल्दी हो जाता है, इसे सब कुछ इसमें होता है। तो ये दोनों इसका आंसर हो जाएगा, दोनों में होता है ये, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, थ्री डी में कुछ बनाते समय सबसे पहले आपको क्या विचार करना चाहिए, किस पर विचार करोगे आप जब थ्री डी में कुछ बना रहे हो अगर, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अब इसका मतलब समझ रहे हो क्या पूछ रहा है ये, कोई चीज़ आप थ्री डी में बना रहे हो तो क्या ध्यान रखोगे, तो इसका आंसर क्या होगा मालूम है, साइज होगा। अब सोच रहे होगे साइज क्यों होगा, क्योंकि देखो थ्री डी तो क्वालिटी खुद ही होता है, तो क्वालिटी से मतलब नहीं है। अब फंक्शनलिटी क्या मतलब है, क्वांटिटी से भी मतलब साइज ज़्यादा मैटर करेगा उसमें। फिर कुछ बना रहे हो तो किस साइज का बनाओ, कैसा होगा थ्री डी में, समझ रहे हो बात, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, प्रिंट करने के लिए हम किस फाइल फॉर्मेट को एक्सपोर्ट करते हैं, पूछ रहा है। प्रिंट करने के लिए इसमें एक ही ऐसा है, अगर आप मालूम होगा आप सबको, तो इसमें एक ही ऐसा है फाइल फॉर्मेट जो इसमें यूज किया जाता है प्रिंटिंग से रिलेटेड। तो इसका आंसर हो जाएगा डॉट एस टी एल फाइल। जो डॉट एस टी एल फाइल होता है वो स्पेशली प्रिंट के लिए जो सी ए डी होता है, computer aided design, C A D, CAD CAD बोलते हैं ना, थ्री डी प्रिंट मतलब थ्री डी सिस्टम से बना हुआ है ये। इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये भी पूछ सकते हैं, मतलब एस टी एल का मतलब क्या होता है। तो देखो इसका मतलब ये लिखा हूँ मैं, ध्यान समझ लो, इसको बड़ा कर देता हूँ, आप समझोगे तब। तो स्टोरियोलिथोग्राफी इसको बोलते हैं, उसी का शॉर्ट फॉर्म एस टी एल है ये। ये कैड द्वारा डिजाइन किया गया थ्री डी सिस्टम द्वारा, कैड के लिए होता है ये, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, ठीक है। नेक्स्ट, पहला सर्च इंजन कौन सा है इसमें, तो इसका सही आंसर क्या होगा, आर्ची पहला सर्च इंजन है। सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो सब कर लोगे। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन जिसको आईओटी बोलते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स से संबंधित नहीं है। अब इसको आईओटी भी बोलते हैं, बोल रहा है किस इससे संबंधित कौन सा नहीं है। अब डेटा स्टोरेज स्टैंडर्ड, इसका मतलब डेटा स्टोरेज मानक बोलते हैं ना उसको। एफिशिएंसी मतलब क्षमता होता है, बी नंबर एफिशिएंसी इसको बोलते हैं क्षमता। प्राइवेसी मतलब कंसर्न, मतलब जो निजी सुरक्षा के लिए होता है ये।
प्राइवेसी मतलब समझ रहे हो ना, हमारी सुरक्षा के लिए होता है ये। और साइबर सिक्योरिटी ये भी समझ रहे हो, भी सुरक्षा के लिए होता है, मतलब साइबर सुरक्षा। तो इनमें से ऐसा कौन सा जो ज़रूरी नहीं है, उसके कह रहा है उससे संबंधित नहीं है। तो सिंपल सी बात देखो, ये तो प्राइवेसी ज़रूरी है, साइबर सिक्योरिटी भी ज़रूरी है, और डेटा स्टोरेज मानक भी ज़रूरी है, स्टैंडर्ड जो है, यही एफिशिएंसी समझ में नहीं आ रहा है ना, ये ज़रूरी नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, एफिशिएंसी, ध्यान रखना। अब नेक्स्ट, भारत का कौन सा लोकल सर्च इंजन है जो दुकानों का विवरण रखता है? गूगल डॉट कॉम, मकान dot com, just dial dot com, चुटकी में घर डॉट कॉम। ये तो नया सम, समझ में आ रहा है, चुटकी में घर डॉट कॉम। इसका आंसर क्या होगा वैसे? इसका आंसर जस्ट डायल हो जाएगा, सिंपल सी बात है। पहले भी मैं आपसे डिस्कस किया हूँ इसके बारे में, ये ध्यान देना इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में किन जोखिमों और चुनौतियों पर विचार किया जाना चाहिए? इंटरनेट थिंग्स से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, बीच बीच में मैं डिस्कस करता भी रहता हूँ। इसमें दो चार क्वेश्चन मिल मिल गए जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए हो। मैं बताता रहता हूँ इंटरनेट थिंग्स के बारे में आपको। इसका आंसर क्या होगा? Privacy and security, energy and consumption, network congestion, मतलब निजीकरण और सुरक्षा, ऊर्जा खपत, एनर्जी कंजप्शन मतलब ऊर्जा खपत, और नेटवर्क कंजेशन होता है या फिर सभी। तो सिंपल सी बात है, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, सारे चुनौतियों पर विचार करना चाहिए हमें। समझ रहे हो बात? ये बात ध्यान देना। अब नेक्स्ट, इंटरनेट ऑफ थिंग्स का आविष्कार किसने किया था? बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। किसने किया था, कब किया था, ये भी पूछ पूछ सकते हैं, तो कब किया था ये भी आपको पता होना चाहिए। तो किसने किया था? केविन एस्टन ने किया था। अब कब पूछ ले तो उन्नीस सौ निन्यानवे आपको बताना है। समझ रहे हो बात, ध्यान से समझना। उन्नीस सौ निन्यानवे केविन एस्टन द्वारा इंटरनेट थिंग्स का, इंटरनेट ऑफ थिंग्स का पहली बार मतलब इन्होंने इसका नाम लिया, उसका किया, उसके बारे में। नेक्स्ट, निम्न में से कौन M Q T T protocol को सुप्रभाषित, इसका आंसर मतलब यहाँ पे होना चाहिए, एक गलती से ऐसा हो गया है, सुपरिभाषित। तो कौन सा सुपरभाषित करता है M Q T T? M Q T T मतलब मैंने आपको बताया था फुल फॉर्म उस दिन, मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट। इसका फुल फॉर्म हंड्रेड परसेंट पूछते हैं, ये भी हंड्रेड परसेंट पूछेंगे। तो मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट, ये मैं उस दिन बताया था आपसे। तो ये बोली साफ साफ बोला क्या मैसेज क्यूइंग मतलब मैसेज के लिए होता है यूज, ये मशीन टू मशीन भेज, मतलब मशीन टू मशीन मतलब नहीं इसे, ये इसका आंसर क्या होगा, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स। समझ रहे हो बात, भेजना और, तो इसका आंसर यही होगा, रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स, ध्यान रखना। अब नेक्स्ट, पहली स्वीकृत आईओटी डिवाइस का क्या नाम है? स्वीकृत, तो सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी। अभी स्मार्ट वॉच स्वीकृत तो किया नहीं जा सकता, तो सबसे पहला बोलते हैं कि एटीएम और एक कोक मशीन भी थी। देखो सब उस 1999 में इसके मैंने अभी आपको बताया कि इसके बारे में इसका खोज हुआ, लेकिन उससे पहले उन्नीस सौ बयासी चौरासी की बात है, एक कोका कोला मशीन था, उसने भी लॉन्च किया था, तो उसको भी बोलते हैं आईओटी डिवाइस। लेकिन एटीएम का ज़्यादा फोकस करना आपको ऑप्शन में अगर है तो ध्यान रखना ये बात। फिर दोस्तों बस यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। अब आते हैं जो कल मैंने क्वेश्चन पूछा उसके बारे में देखते हैं। उससे पहले आप सभी एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो वीडियो सब लोग लाइक कर देना, तो लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करना है, ठीक है सभी को। तो सब लोग लाइक करके जाना, जो लोग नए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करना। फिर आते हैं क्वेश्चन पे। तो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि चीन में कौन सा सर्च इंजन चलता है, तो चीन में बायडू नाम से पॉपुलर सर्च इंजन है, जो कि चलता तो और है लेकिन मोस्ट पॉपुलर सर्च इंजन है बायडू, यही एग्जाम में आता भी है। और डिलीट किया हुआ ईमेल कहाँ मिलता है, ट्रैश में मिलता है, तो ये भी एग्जाम में पूछते हैं, तो आपको ये भी ध्यान में रखना है। और आज का क्वेश्चन है बिल्डिंग और कैंपस में यूज करने वाला कौन सा नेटवर्क है, ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। और P M Z D Y का कब लॉन्च हुआ, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं ज़रूर है। तो दोनों क्वेश्चन का आंसर देना। और सब लोग जिनका भी एग्जाम में मुझे क्वेश्चन सबको भेजना है, फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर कमेंट बॉक्स में ही भेज देना आप लोग, लेकिन क्वेश्चन सबको भेजना है, थोड़ा थोड़ा करके भेजोगे तो हेल्प मिलेगा, मैं उसको डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो जिनका भी एग्जाम उनको ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक दोनों, क्योंकि लक भी ज़रूरी होता है लाइफ में, सभी जानते हो ये बात। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।